साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। तो साथियों, बिहार आईटीआई अनुदेशक डिग्री diploma वाली जो भर्ती थी उसका जो है आंसर की जारी किया गया है, रिस्पॉन्स शीट भी आपका जारी किया गया है और अभी ऑब्जेक्शन आप कर सकते हैं, आज अंतिम तिथि है। तो कल जो है मैंने वीडियो एक बनाया था, यहाँ पे देख पाइएगा कि ऑब्जेक्शन कैसे करना है, आपको फुल स्टेप बाय स्टेप बताया है, जिसमें कि हमने इसमें जो है पेमेंट भी किया, एक का करके भी दिखाया कि कैसे आपको करना है और रीजन में रिमार्क्स वगैरह में क्या क्या लिखना है, बुक का नाम, कितने पेज नंबर पे, ऑथेंटिक कौन कौन बुक्स आप डाल सकते हैं, वो इस वीडियो में हमने समझा दिया है। सत्ताईस मिनट का वीडियो है, बहुत अच्छे से क्लियर कट आपको यहाँ समझाया है। दूसरी बात कि ग्रुप नंबर पंद्रह में कौन कौन से क्वेश्चन में ऑब्जेक्शन लगाना है, टोटल ग्रुप मतलब ये जो ग्रुप नंबर पंद्रह वाले में जो है यहाँ पे देखिए कोई टोटल क्वेश्चन छः क्वेश्चन पे आपत्ति, जिसमें कि दो नंबर जो है बोनस मिलेगा सभी को, पर बोनस तभी मिलेगा या फिर जो है क्वेश्चन राइट तभी होंगे जब आप ऑब्जेक्शन कीजिएगा। तो ग्रुप नंबर पंद्रह जो कि मैथ और ईडी का था, इंजीनियरिंग ड्राइंग का था, उसमें अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि किसमें किसमें ऑब्जेक्शन करना है तो ये वीडियो देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। इस वीडियो में देख करके आप टोटल क्वेश्चंस पे आपत्ति दर्ज कर दीजिएगा। आपको अगर pdf चाहिए सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट का तो मुझसे Telegram पे संपर्क कर सकते हैं। मैं Telegram में आपको डायरेक्ट pdf बना हुआ आपको प्रोवाइड कर दूंगा। मैं आपको दिखाता भी हूं, मैंने pdf भी बनाए हैं, आपको दिखाता हूं अभी के अभी मैं। तो यहाँ देख सकते हैं हमने ऑलरेडी pdf बनाया है। जैसे कि एक, एक आपको एग्जांपल दें, कंजर्वेशन ऑफ angular momentum वाला एक क्वेश्चन है ग्रुप नंबर पंद्रह का, उसका हमने देखिए किस तरह से यहाँ pdf बनाया है। पहले तो इसको हमने स्क्रीनशॉट इसमें डाल दिया और इस स्क्रीनशॉट में हमने देखिए रिमेन्स कांस्टेंट वाला को करेक्ट बताया यहाँ पे, और ये वाला में क्रॉस लगा के ऐसे दिखा दिया। उसके बाद सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में देखिए इस बुक का हमने जो कि पेज नंबर ये है आपका 3.6 पे देखिए ये चीज़ें दी गई हैं, लॉ ऑफ कंजर्वेशन मोमेंटम यहाँ पे अंडरलाइन कर दिए हैं और यहाँ पे ये चीज़ें के बारे में यहाँ पे टिक करके दिखा दिया। कौन सा बुक है उस बुक के बारे में भी यहाँ पे हमने जिक्र कर दिया। यहाँ पे देखिए जो भी, जो भी बुक है, ठीक है, तो उसका हमने यहाँ पे बुक भी अटैच कर दिया है। अब यहाँ पे जैसे ही आप इस पे क्लिक कीजिएगा, इस वाले बुक पे जैसे ही यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आ, मतलब कि ये डायरेक्ट पेज खुलेगा कि कहाँ से हमने इस, इस बुक को लिया था, ठीक है, इससे को हमने कहाँ से लिया था। जैसे, जैसे हमने क्लिक किया, देखिए ये जो है यहाँ से हमने उठाया था, इस बुक से उठाया था, मैकेनिक्स ऑफ जो, देखिए इस बुक का सारा डिटेल्स आ गया, यहाँ पे इसे क्रॉस कर देते हैं। और ये बुक कौन सा है, मैकेनिक्स एंड ऑसिलेशन वाले बुक से हमने इसका प्रूफ को उठाया था, ठीक है। तो इसको भी हमने यहाँ अटैच कर दिया, इसमें हाइपर लिंक भी अटैच कर दिया है। चलिए ये तो रही बात कि कैसे आप लोग को क्या क्या चीज़ें देनी है। अब हम लोग आ जाते हैं कि ग्रुप नंबर नौ में, ठीक है, ग्रुप नंबर नौ में आपको क्या क्या करना होगा। ग्रुप नंबर पंद्रह का आपको बता दिए हैं, टोटल पाँच या छः क्वेश्चन है इसमें। और ग्रुप नंबर आ जाते हैं अब किसमें भाई, तो नौ में, जो कि इलेक्ट्रिकल का था, इलेक्ट्रिकल जो कि थर्ड शिफ्ट में एक ही शिफ्ट में हुआ है। और इसमें टोटल objection जिसमें करना है आपको टोटल छह क्वेश्चन है। कितने क्वेश्चन है? तो छह क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, जिसमें कि दो तीन क्वेश्चन पे बोनस मिलेगा सभी बच्चों को, बना है चाहे नहीं बना है, लेकिन हाँ objection सभी को, मतलब कि जो भी है सबको objection आप लोग कर दीजिए, ठीक है। प्रूफ भी अगर नहीं है तो मैं कुछ हेल्प करूंगा, आप भी अपने अनुसार से जो है प्रूफ देखिए, Telegram पे संपर्क भी कर सकते हैं। चलिए जितना मेरे से हो पाए करेंगे, बट आप लोग भी अगर मिल रहा है आपको प्रूफ तो जरूर आप लोग अटैच कीजिए। जैसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे आप में हो सकता है क्वेश्चंस वेरी करे, उस पर नहीं जाना, आपको ये क्वेश्चन आईडी चेक करना है। ये क्वेश्चन आईडी या क्वेश्चन देख लीजिए, ये वाला ऑप्शन वाला, ये वाला क्वेश्चन में हम कह रहे हैं। क्वेश्चन नंबर वन हो सकता है आपके वाले में क्वेश्चन नंबर टेन पे मिले, क्वेश्चन नंबर बीस पे मिले, ऐसे हो सकता है। तो यहाँ क्या दिया कि the rating of feeder which supply electrical power to motor must have minimum current capacity of dash percent to the full load current current rating of all motors connected to the feeder. तो यहाँ पे देखिए 200 दे दिया गया है, जबकि डेढ़ गुना होता है, 1.5 टाइम्स होता है, डेढ़ गुना होता है, तो उस हिसाब से डेढ़ सौ तक जाता है, डेढ़ सौ होता है इसका आंसर। इसका आंसर क्या होता है भाई? तो ये होता है डेढ़ सौ, ठीक है। तो इसमें आपको objection करना है इस वाले क्वेश्चन में, ठीक है। इसका आप गूगल में भी चेक कर लीजिएगा। दूसरी बात है कि गूगल में नहीं कर आ, मतलब कि गूगल का तो ऐसे एक्सेप्ट नहीं करेगा, आपको देना होगा कोई बुक का उठा के देना होगा। और तो ये बातें हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर समझ गए वन। चलिए अब क्वेश्चन दूसरा हमको दिखाते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर जो दूसरा है यहाँ पे है कौन सा, तो यहाँ पे है कि 11 by zero point four K V sub station जो है कॉमनली यूज होता है इंडिया में। तो ये जो commonly very commonly use India, तो ये किस प्रकार का है, पोल माउंट है और आउटडोर है, इंडोर है। तो देखिए इसमें जो ऑप्शन दिया गया ना वन टू थ्री तीनों दे दिया गया है, ये तो नहीं होगा, ये ये जो है आपका गलत हो जाएगा, ये ऑप्शन नहीं जाएगा। इसमें देखिए इसमें या तो आपका ये ऑप्शन जाएगा, थर्ड ऑप्शन जाएगा, और नहीं तो ऑप्शन नंबर वन जाएगा, पोल माउंट सिर्फ जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों में चेक कर लीजिएगा कौन सा सही है, बुक का थोड़ा देख लीजिएगा रेफरेंस के अकॉर्डिंगली, इन दोनों में से कोई एक दे दीजिएगा। लेकिन इतना तो क्लियर है कि ये क्वेश्चन का जो आंसर की जो इन्होंने फर्स्ट ऑप्शन दिया है ये वाले का, ये गलत है, ठीक है। इस पे आपको objection करना है। ये क्वेश्चन नंबर दूसरा का objection बताया रहा है आपको। तीसरा में आइए, तो तीसरा में देखिए यहाँ पे भी जो क्वेश्चन दिया गया इंसुलेशन रेजिस्टेंस इलेक्ट्रिकल मशीन का बोला गया है कितना होना चाहिए हर केस में, तो इस वाले में तो objection लगना ही चाहिए। क्वेश्चन नंबर तीन बता रहे हैं, इसमें 0.5 मेगा ओम दिया गया है, बट इसका आंसर जाएगा कितना वही, तो ये हो जाएगा वन मेगा ओम, इसका आंसर राइट आंसर जाना। तो यहाँ पे देखिए ये वाला ऑप्शन फोर इसका जाना चाहिए, ठीक है। तो <clears throat> इसमें आपको करना होगा क्या, हमेशा इंसुलेशन जो होता है इलेक्ट्रिकल मशीन का इंसुलेशन एक ओम से एक मेगा ओम से ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर तीन, थर्ड, जिसमें कि आपको आ, ये करना है, मतलब कि तीसरा objection. क्वेश्चन नंबर चार देखिए, जो कि इसमें बोनस मिलेगा आप सभी को। देखिए यहाँ पे टाइम रिस्पॉन्स आउटपुट बोला गया था, और ये देख पा रहे हैं यहाँ पे ये आपका कंट्रोल सिस्टम का क्वेश्चन था, जहाँ की ऑप्शन वन को इन्होंने करेक्ट माना है, जबकि ऑप्शन वन और ऑप्शन फोर देखिए ये दोनों ही एक है। देखिए ऑप्शन में कोई चेंजेस नहीं है, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पे जो है आप सभी को बोनस मिलेगा, इसके लिए आपको क्लेम करना होगा कि एक ही ऑप्शन को दो बार एक ही आ गया है।
डाला गया है, इस वजह से आपको यहाँ पे बोनस मिलना चाहिए। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन वन भी सही होगा, ऑप्शन फोर भी सही होगा, दोनों ही ऑप्शन इसका सही होगा, इसलिए इसमें बोनस पे जाएगा, क्लेम आपको करना होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पाँच मतलब कि कहने का मतलब जो कि आपको जिस पे ऑब्जेक्शन करना है, तो ये है यहाँ पे देखिए ट्रांसफर फंक्शन या फिर जो है आपका कंट्रोल सिस्टम का जो ये क्वेश्चन था ट्रांसफर फंक्शन का, तो इसमें देखिए ऑप्शन जो इन्होंने जो दिया है ना, ये ऑप्शन दिया है, ऑप्शन नंबर वन दिया है जो कि गलत हो जाएगा, और आंसर जो राइट आंसर जाएगा ये वो ये वाला जाएगा, वन प्लस वाला। देखिए यहाँ one plus option number four चले जाएगा इस केस में। तो यहाँ देख लीजिए वन माइनस वाला इन्होंने दिया है, ठीक है, जो कि नहीं होकर के वन प्लस वाला होगा, और इसका जो है आपको इस पर भी क्या करना है, ऑब्जेक्शन करना है। तो ये क्वेश्चन नंबर पाँच, पांचवा क्वेश्चन आपको बता रहे हैं जिसपे कि आपको क्लेम करना है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका ननटेक से है, जो कि इसी शिफ्ट का है, ग्रुप नंबर नाइन का ही। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या था, ठीक है, हम लोग हिंदी पे नहीं जाएंगे, इंग्लिश वाले पे पढ़ेंगे। देखिए, which of the following parties has been given the status of national party by election commission. तो कहा गया है कि कौन से यहाँ पे पार्टीज का नाम दिया गया चारों का, बोलेंगे कौन से पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा प्राप्त है, ये कहा गया है। इसका अगर हिंदी आप रूपांतरण करते हैं तो इलेक्शन कमीशन द्वारा। तो देखिए भाई, राष्ट्रीय जनता दल भी है, कांग्रेस भी है, आम आदमी पार्टी भी है और भारतीय जनता पार्टी भी है, ठीक है। तो सभी को जो है नेशनल पार्टी का दर्जा दिया गया है, ठीक है। हिंदी वाले में जो है नया वर्ड यूज कर दिया है, नया नया जिनको कि राष्ट्रीय का दर्जा दिया गया है, राष्ट्रीय पार्टी का, तब उस केस में आम आदमी पार्टी आंसर जाता, ठीक है, उस केस में जाता। बट अभी यहाँ पे देखिए हिंदी में, इंग्लिश में अगर पढ़िएगा, हैज बीन गिवन, यहाँ रिसेंट वर्ड यूज नहीं किया है, has been given recently word use नहीं किया है, रिसेंटली the status, ठीक है, रिसेंटली वाला वर्ड यहाँ पे यूज नहीं किया है, इस वजह से इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, चारों का चारों सही होगा, ऑप्शन वन टू थ्री फोर सभी सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस केस में आपको बोनस मिलेगा अगर आप इस चीज़ का क्लेम करते हैं कि भाई आपने यहाँ पे रिसेंट वर्ड यूज नहीं किया है, हाल फिलहाल यहाँ पे आपने कहा कि किसको को, किसको जो है नेशनल पार्टी का दर्जा प्राप्त है, ठीक है, उस केस में चारों को दर्जा प्राप्त है, तो चारों ऑप्शन सही जाएगा। इस केस में ऑप्शन जो होगा इसका क्या हो जाएगा, आ, कहा जाए तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऑप्शंस नहीं है, ठीक है। ये टोटल छह क्वेश्चंस हैं जो कि आप लोग यहाँ आपने डिस्कस किया है। आपका जो है ग्रुप नंबर नौ में आपको छह पे आपत्ति दर्ज करना चाहिए, अलग-अलग कैंडिडेट्स कर सकते हैं अपना अपना जो है एविडेंस के साथ में, और कैसे एविडेंस बनाना है उसको भी हमने आपको बताया है। तीन मैक्सिमम डॉक्यूमेंट आप डाल सकते हैं 400 केबी के नीचे का, ठीक है। तो हो गया ग्रुप नंबर नौ। आज, आज तक, आज तक लास्ट डेट है ऑब्जेक्शन करने का, जरूर कर दीजिएगा। तो और सभी ग्रुप में, ग्रुप नंबर वन में भी दिक्कत है बहुत सारा, तो आप लोग भी शेयर कर सकते हैं मेरे Telegram ग्रुप में, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा कि हाँ भाई ये, ये सब क्वेश्चन है, क्वेश्चन पे जो है आप लोग भी लाइक मुझे सारा question group number one group number two का अगर शेयर कर देते हैं तो मैं ग्रुप वाइज जो है किस पे किस पे ऑब्जेक्शन करना है वो बता, वो बना दूंगा वीडियो, ताकि आप लोग मान लीजिए कोई नहीं किए हैं तो दूसरा लोग तो कर दे, इस हिसाब से मिल जुला के भी आप लोग सब लोग कर दीजिएगा, ठीक है, जिसमें से भी आपको डाउट है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। जितनी भी अपडेट्स आती रहेगी इस, इस भर्ती से जुड़ी आपको प्रोवाइड कर देंगे। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों के बीच। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।